हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो डीपीएस स्कूल की तरफ से रिक्रूटमेंट आई है और ये रिक्रूटमेंट सिर्फ और सिर्फ पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए ही है। आपने इस पे अप्लाई कैसे करना है तो चलिए मैं आपको पूरा प्रोसीजर दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों ने इस पेज पे आना है जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे करंट ओपनिंग्स में कैटेगरी पे सबसे पहले आप क्लिक करोगे और यहाँ पे आप सिलेक्ट करोगे टीचिंग पोजीशन। Then आपने ओपन पोजीशंस पे क्लिक करना है और अपना सब्जेक्ट चूज़ कर लो जैसे भी आपको सही लगता है। अगर आपने पीआरटी, पीजीटी, टीजीटी जिसके लिए भी अप्लाई करना है, जैसे मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पे पीआरटी आर्ट्स पे क्लिक कर रही हूँ, then apply. Apply करने के बाद कुछ इस तरीके से फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब मैं ये भी बता दूँ आपको कि ये डीपीएस अगर आप गाज़ियाबाद से हो, नोएडा से हो, जम्मू एंड कश्मीर से हो, मुंबई से हो, उत्तर प्रदेश से हो, बिहार से, असम से, कहीं से भी बिलोंग करते हो, आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। और आपकी जो पोस्टिंग होगी, आपका जो इंटरव्यू होगा, वो आप जहाँ पे रहते हो उसी के आसपास की किसी ब्रांच में कंडक्ट होगा। अब ये फॉर्म आपने फिल करना है, यहाँ पे आपने सारी अपनी डिटेल्स फिल करनी है, then CV upload करना है और ये कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, नेम, अपनी ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, अपनी स्टेट, सिटी और पिन कोड, ये आपने ध्यान से डालना है। Then इसके बाद यहाँ पे आधार कार्ड नंबर आप डाल सकते हो, पैन कार्ड डाल सकते हो। Then उसके बाद यहाँ पे आपने वर्क एक्सपीरियंस भी डालना है। अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होगा तो ऑब्वियसली वो बेटर ही है क्योंकि उससे आपको प्रेफरेंस भी मिलेगी। Then qualification, अब क्वालिफिकेशन पे यहाँ पे आप सेकेंडरी की डालोगे, then उसके बाद ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की कंपलसरी है। अगर आपने बीएड की है तो भी ठीक है, अगर नहीं की है तो भी चलेगा। एमफिल भी डाल सकते हो आप, पीएचडी भी डाल सकते हो। Then आपकी जो पोस्टिंग होगी वो उसी के हिसाब से रहेगी। Then next यहाँ पे हम बात करेंगे रेफरेंस की। रेफरेंस आप किसी का भी दे सकते हो, अपनी फैमिली में से किसी का दे दो या फ्रेंड का दे दो, जैसा आपको सही लगे। Then ये कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन है, ये आपने सारी फिल करनी है और लास्ट में आपने क्या करना है, सबमिट कर देना है। और इसकी जो सैलरी है वो सिक्स लाख पर एनम रहेगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर स्टिल आपको कोई भी डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। So if you like the video, don't forget to like, share and subscribe for daily updates.